हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC GD math के बारे में, ठीक है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि एग्ज़ाम पास में है, तो आपकी जो तैयारी है वो कैसी है वो आज हमें चेक करनी है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे ही आप लोगों के सामने क्वेश्चन आता है तो सबसे पहले तो वीडियो को पॉज करना है और क्वेश्चन को आप लोगों को खुद से ट्राई करना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, देखना है कि हमारा आंसर सही है या नहीं है, और आपका जो मेथड है, करने का तरीका है, वो भी आप लोगों को यहाँ पर चेक करना है, ठीक है। लास्ट में आप लोगों को अपना जो स्कोर कार्ड है वो कमेंट करके बताना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, रोहित, मोहित तथा सुमित अकेले अकेले एक कार्य को क्रम से आठ दिन, चौदह दिन तथा इक्कीस दिन में पूरा कर सकते हैं। वह तीनों मिलकर समान कार्य को कितने दिन में पूरा कर सकते हैं? ठीक है, तीन है कौन कौन, एक रोहित है, दूसरा मोहित है और तीसरा है सुमित। उनका अलग अलग दिन दे रखा है, यानी कि रोहित करता है आठ दिन में, मोहित करता है चौदह दिन में और सुमित करता है उसी काम को इक्कीस दिन में, ठीक है। सेम काम है लेकिन उनका जो करने का दिन है वो अलग अलग है, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं, रोहित कितने दिन में करता है, आठ दिन में। उसी काम को मोहित करता है चौदह दिन में और जो सुमित है उसी काम को करता है इक्कीस दिन में। तो इनका इन क्वेश्चंस के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम इनको क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम, ठीक है। अब देखो आठ, चौदह और इक्कीस, इन तीनों का एलसीएम कितना आएगा। वैसे तो बेसिकली हम कर सकते हैं इक्कीस का मल्टीपल होगा, ठीक है, क्योंकि सबसे बड़ा इनमें इक्कीस है। बाकी आप लोग वैसे निकाल लो, देखो दो पे जाएगा, चार पे चला गया, सात और इक्कीस, ठीक है। अगली बार किससे चला जाएगा, सात से, देखो सात, ये तो चार तो सेम रहेगा, वन और थ्री। अब किसी से नहीं जाएगा, मल्टीप्लाई कर लो, सात दूनी चौदह इंटू चार तीय बारह, चौदह की मल्टीप्लाई बारह से, ये हमारा क्या आ जाएगा, एलसीएम। मल्टीप्लाई कर लो, चौदह दूनी अट्ठाईस, दो कैरी हो गया, चौदह एकम चौदह और दो सोलह, एक सौ अड़सठ, ठीक है। यहाँ से जो एलसीएम है वो आ गया हमारा एक सौ अड़सठ। अब यहाँ पर जो एलसीएम होता है वो क्या होता है, टोटल वर्क, यानी कि कुल कार्य। कुल कार्य कितना आ गया, एक सौ अड़सठ। अब रोहित जो है वो कुल कार्य कितने दिन में करता है, आठ दिन में करता है, ठीक है। यानी कि जब कम दिन लेगा तो उसके कार्य करने की जो क्षमता है वो अधिक होगी, यही बात है। रोहित करता है आठ दिन में, तो इसकी एफिशिएंसी निकाल लेंगे, कार्य करने की क्षमता। तो कार्य करने की क्षमता हम कैसे निकालते हैं, टोटल जो वर्क है, टोटल कार्य है, उसको डिवाइड कर देते हैं उसके कुल दिन से। कितने दिन है, आठ, डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा, ट्वेंटी वन, इक्कीस आ गया। रोहित की जो कार्य क्षमता है वो कितनी है, इक्कीस है। इसी तरह से हम मोहित की निकाल लेंगे, मोहित की कार्य क्षमता कितनी होगी, देखो एक सौ अड़सठ डिवाइड बाई चौदह, चौदह से कितने पे जाएगा, एक और दो, बारह पे, ठीक है। मोहित की जो कार्य करने की क्षमता है वो कितनी है, बारह है। सेम यहाँ पर सुमित की निकाल लेंगे। सुमित के लिए हम क्या करेंगे, एक सौ अड़सठ बटे इक्कीस। देखो इक्कीस को जब आठ से मल्टीप्लाई करते हैं तो एक सौ अड़सठ आता है, तो ये चला गया आठ पे। यानी कि सेम कार्य करने की जो क्षमता है वो रोहित की है इक्कीस, मोहित की है बारह और सुमित की है आठ, ठीक है। हमसे पूछा है अगर वो तीनों मिलकर कार्य को करते हैं तो कितने दिन में पूरा करेंगे, तो हमें दिन निकालने हैं। दिन निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो टोटल वर्क है, टोटल जो कार्य है उसको डिवाइड कर देते हैं किससे, जो उनकी टोटल एफिशिएंसी है, कार्य करने की क्षमता है। हमारे पास टोटल कार्य कितना है, एक सौ अड़सठ, उसको हमें डिवाइड करना है इन सभी की सारी एफिशिएंसी से। देखो इक्कीस और बारह तैंतीस, तैंतीस और आठ इकतालीस, ये क्या आ गया, कुल दिन आ जाएंगे, ठीक है। यानी कि रोहित, मोहित और सुमित तीनों मिलकर उस कार्य को कितने दिन में करेंगे, एक सौ अड़सठ बटे इकतालीस दिन में। ये हमारा आंसर है। अगला question, what is the value of this, ठीक है। ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम में हमसे पूछा जाता है, या तो एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन, ठीक है, एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं, ठीक है। और बिल्कुल सिंपल है, अगर आपको थोड़ा सा इनको अच्छे से करते हो, ध्यान से करते हो, तो ये बिल्कुल आसानी से हम कर सकते हैं, है ना। इसके लिए एक फॉर्मूला होता है बोर्ड मास, जो कि आपने काफ़ी अच्छे से पढ़ रखा है, ठीक है। इसी का हमें यहाँ पर यूज करना होता है और इसको सिंप्लीफाई करना होता है, ठीक है। बी का मतलब होता है ब्रैकेट, ओ का मतलब ऑफ, डी का डिवाइड, एम का मल्टीपल और ए का एडिशन और एस का क्या होता है, सब्सट्रैक्शन, ठीक है। सबसे पहले हम किसको सोल्व करेंगे, ब्रैकेट, बी का मतलब ब्रैकेट, ठीक है। तो ब्रैकेट कहाँ कहाँ है, एक तो ब्रैकेट इसमें है, एक ब्रैकेट है इसमें। तो सबसे पहले हम इस वाले को सोल्व कर लेते हैं, फिर कर लेते हैं इस वाले को सोल्व। चलिए करिए। इसके अंदर क्या है, one by two divide by one by four. इसमें हम सबसे पहले किसको सोल्व करेंगे, देखो ब्रैकेट तो है, ब्रैकेट को तो सोल्व कर रहे हैं, लेकिन ब्रैकेट के अंदर सबसे पहले किसको सोल्व करेंगे, डिवाइड को। डिवाइड को करेंगे ना, देखो डिवाइड यहाँ पर है, इसको सोल्व करो। वन बाई टू, डिवाइड को जब मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो क्या कर देते हैं, इसको रिवर्स कर देते हैं, यानी कि वन बाई फोर की जगह क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। माइनस का क्या है, four into one by two into one by three. इससे काटो, देखो दो पे चला गया, यहाँ पर बचा है दो माइनस, यहाँ से काट दो, ये चला गया दो पे, तो यहाँ से बच गया दो बटे तीन, ठीक है। देखो दो और तीन, दो बटे तीन बच गया। एलसीएम लेंगे कितना आ गया, तीन, तीन दूनी छः माइनस का दो, तो यहाँ पर बच गया हमारे पास चार बटे तीन, ठीक है। तो इस सारे की जगह हम क्या लिख सकते हैं, इस पूरे की जगह हम लिख सकते हैं चार बटे तीन, यही तो वैल्यू आई है।
ठीक है, उसके बाद क्या है, उसके बाद है ऑफ, ऑफ हमने यहाँ पर लगा दिया। ठीक है, अब इसको सोल्व कर लो, इस वाली ब्रैकेट को। यहाँ पर क्या है, टू बाई थ्री, दो बटे तीन है। डिवाइड को जब मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो क्या कर देंगे, इस वाले को रिवर्स कर देंगे, यानी कि चार बटे तीन की जगह क्या लिखेंगे, तीन बटे चार, और प्लस में क्या है, वन बाई टू। ठीक है, तीन से काट दो तीन, ये चला जाएगा दो से दो बार, यहाँ पर कितना बच गया, वन बाई टू, और ये वाला plus one by two, half और हाफ कितना हो गया, आधा आधा एक हो गया, इसकी वैल्यू कितनी आ गई, टोटल वन आ गई। तो इसकी जगह हम क्या लिख सकते हैं, वन। ठीक है, ऑफ के आगे हमने लगा दिया वन। अब ऑफ का मतलब क्या है, ऑफ को जब हम सोल्व करते हैं तो इसका मतलब है मल्टीप्लाई वन, तो ये आ गया चार बटे तीन। तो इस पूरे की जो वैल्यू है वो कितनी है, चार बटे तीन, यही हमारा आंसर है। ओके, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, प्रबंधकों का औसत वेतन एक्स है तथा श्रमिकों का औसत वेतन वाई है। प्रबंधकों की संख्या श्रमिकों की संख्या का पंद्रह गुना है। प्रबंधकों तथा श्रमिकों को मिलाकर दोनों का औसत वेतन क्या है? इसको समझना ध्यान से। एक तो है प्रबंधक और दूसरा है श्रमिक। ठीक है, उनका जो, उनकी जो संख्या है ना वो हमें नहीं दे रखी है, लेकिन उनका जो औसत है वो हमें दे रखा है। ठीक है, एक साइड हम मान लेते हैं प्रबंधक, ठीक है, ये तो हो गए प्रबंधक, और दूसरी साइड है वो है श्रमिक। ठीक है, यहाँ पर क्या बोला गया है, देखो दूसरी वाली लाइन में, प्रबंधकों की संख्या श्रमिकों की संख्या का पंद्रह गुना है। अगर श्रमिक यहाँ पर एक है तो प्रबंधक कितने हैं, पंद्रह। यही तो बोला गया है कि प्रबंधकों की जो संख्या है वो श्रमिकों की संख्या का पंद्रह गुना है। अगर श्रमिक एक होगा तो प्रबंधक कितने होंगे, पंद्रह। ये इनका क्या है, रेशियो है। तो हम अज्यूम कर लेते हैं कि प्रबंधक पंद्रह है और श्रमिक एक है। क्या इससे कोई फर्क पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। तो हम अज्यूम कर लेते हैं कि श्रमिक तो है पंद्रह, सॉरी एक है और प्रबंधक है पंद्रह, ये हमने मान लिया। आगे यहाँ पर क्या बोला गया था, प्रबंधकों का औसत वेतन एक्स है। ठीक है, प्रबंधकों का जो औसत वेतन है वो कितना है, एक्स है। टोटल प्रबंधक हमने कितने माने हैं, पंद्रह, और उनका जो औसत है वो है एक्स। तो टोटल कितना हो जाएगा, पंद्रह गुना एक्स, टोटल हो गया पंद्रह एक्स। ठीक है, उनका जो वेतन है ना टोटल वो कितना आ गया, पंद्रह एक्स। इसी तरह हम निकाल लेंगे श्रमिकों का। श्रमिक का जो औसत वेतन है वो दे रखा है वाई, औसत वेतन कितना है वाई, तो टोटल कितना हो जाएगा, टोटल हो जाएगा श्रमिक इंटू औसत, औसत है वाई और श्रमिक है एक, तो टोटल आ गया वाई। ठीक है, आगे बोला है प्रबंधकों तथा श्रमिकों को मिलाकर दोनों का औसत वेतन क्या है।
अब प्रबंधक कितने हैं हमारे पास? पंद्रह हैं। और श्रमिक कितने हैं? एक है। और उनका जो वेतन है कितना है? प्रबंधकों का जो वेतन है वो है पंद्रह एक्स और श्रमिकों का है वाई, तो इनको ऐड कर दो, पंद्रह एक्स प्लस वाई, ये तो क्या आ गया? टोटल वेतन आ गया, ठीक है। और औसत निकालने के लिए क्या करने, क्या करते हैं हम? टोटल संख्या, टोटल संख्या कितनी है? पंद्रह तो हो गए प्रबंधक और एक हो गया श्रमिक, तो इसको हम डिवाइड कर देंगे सिक्सटीन से, ये हमारा आंसर आ गया, यानी कि ऑप्शन फोर क्या होगा इसका राइट आंसर। ओके, अगला क्वेश्चन देखो, फिर से सिंप्लीफाई का है, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, करो। यहाँ पर है पैंतालीस का तीन बटे सात डिवाइड पंद्रह बटे चौदह माइनस, ठीक है, इसको हमें सोल्व करना है। तो हम क्या कर लेते हैं, पहले ब्रैकेट को सोल्व कर लेते हैं, वही रूल होगा बोर्ड मास वाला, ठीक है। सबसे पहले किसको कर लेते हैं, ब्रैकेट को, पहले इस वाले ब्रैकेट को कर लेते हैं, फिर इस वाले को कर लेते हैं। चलिए कर लिए। यहाँ पर है three by seven, three by seven है, और डिवाइड को जब चेंज करेंगे मल्टीप्लाई में तो क्या हो जाएगा, ये वाला रिवर्स हो जाएगा, यानी कि पंद्रह बटे चौदह की जगह ये हो जाएगा चौदह बटे पंद्रह। काट दो, सात से कंप्लीट कर जाएगा, सात दूनी चौदह, ये कट जाएगा पाँच पे, तीन पंजा पंद्रह। तो इसकी जो टोटल वैल्यू है वो कितनी आ गई, दो बटे पाँच आ गई, ठीक है। तो इसकी जगह मैंने क्या लिख दिया, दो बटे पाँच लिख दिया। इसको सोल्व कर लो, अब इसको सोल्व करेंगे, देखो छः दूनी बारह और एक तेरह, तेरह बटे दो लिख सकता हूँ। अब डिवाइड को जब हम चेंज करेंगे मल्टीप्लाई में तो ये क्या हो जाएगा, रिवर्स, यानी कि तीन के जगह क्या हो जाएगा, एक बटे तीन, ठीक है। और माइनस में कितना है, चार। क्या कुछ किसी से कट रहा है, नहीं कट रहा, इसका मतलब क्या हुआ, तेरह बटे छः माइनस का चार। यहाँ पर एलसीएम ले लो, एलसीएम कितना आ गया, छः, यहाँ पर आ गया तेरह माइनस कितने बजाएगा, देखो छः पे छः चौका चौबीस। अब ये कितना बचा है, चौबीस में से जब तेरह जाएगा तो कितना बचेगा, ग्यारह, ग्यारह बटे छः, यानी कि माइनस का ग्यारह बटे छः इसकी वैल्यू आ गई। इसकी वैल्यू कितनी आई है, माइनस का इलेवन बाई सिक्स, ठीक है। अब इसको सोल्व करो, देखो यहाँ पर क्या है, पैंतालीस का, ठीक है, पैंतालीस का, जब का को हम सोल्व करते हैं, देखो पहले होता है ब्रैकेट, ब्रैकेट तो हमने सोल्व कर लिया, उसके बाद क्या करते हैं, ऑफ, ऑफ का मतलब होता है का, जो हम या ये करने वाला है। यहाँ पर हमने लिख दिया का दो बटे पाँच माइनस का क्या है, ब्रैकेट है, माइनस का इलेवन बाई सिक्स, ठीक है, और प्लस का टू, ऐसे ही है। ओके, अब देखो यहाँ पर जो का है, का को जब हम सोल्व करते हैं तो क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं दो बटे पाँच, और मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पर ब्रैकेट हम लगा देते हैं, ठीक है। यहाँ पर माइनस बाहर है और माइनस ही अंदर है, तो ब्रैकेट जब हम ओपन करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये हो गया प्लस, ये हो गया ग्यारह बटे छः और प्लस का दो, ठीक है। अब इसको देखो पाँच से हम काट सकते हैं, नौ पे चला जाएगा पूरा पूरा, और नौ दूनी अठारह, अठारह आ गया प्लस में, ग्यारह बटे छः प्लस में दो। यहाँ पर हमारे पास एलसीएम कितना है, देखो अठारह और दो बीस हम यहाँ पर लिख सकते हैं, तो दो को हम हटा के यहाँ पर हम लिख लेते हैं क्या, बीस, बीस हमने लिख दिया।
एलसीएम ले लो, एलसीएम आ गया छः, ठीक है, एलसीएम कितना आ गया छः, मल्टीप्लाई करो, बीस को जब छः से करेंगे तो एक सौ बीस प्लस का ग्यारह, एक सौ बीस प्लस ग्यारह कितना बना एक सौ इकतीस, और डिवाइड कर दिया छः से, ये हमारा क्या आ गया आंसर, यानी कि ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर है। ओके, अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या है, पी, क्यू तथा आर एक व्यापार शुरू करने के लिए क्रम से चौदह हजार, अठारह हजार तथा चौबीस हजार निवेश करते हैं। यदि वर्ष के अंत में लाभ पच्चीस हजार चार सौ अस्सी है तो पी तथा क्यू के हिस्सों के मध्य अंतर क्या है। ठीक है, तीन व्यक्ति हैं, कौन कौन, एक है पी, दूसरा है क्यू और तीसरा है आर। ठीक है, जो पी है ना वो कितना निवेश करता है चौदह हजार, क्यू कितना करता है अठारह हजार और जो आर है वो करता है चौबीस हजार। तो इन क्वेश्चंस को करने के लिए हम इनको बिल्कुल सिंपल कर लेते हैं। सिंपल कैसे कर लेते हैं, हम इनको रेशियो में मान लेते हैं। ठीक है, रेशियो में, तो यहाँ से रेशियो में हम सिंपल जितना कर सकते हैं काट दो। देखो तीन जीरो से तीनों कॉमन है, तीन जीरो सभी में है तो तीन जीरो आपस में सारे काट दो, कट गए। दो सभी में कॉमन है, दो से भी काट दो, ये चला जाएगा सात पे, ये चला जाएगा नौ पे और ये चला गया बारह पे। ठीक है, तो यानी कि इनका जो रेशियो आया है वो आया है seven ratio nine ratio twelve. अब हम जो मल्टीप्लाई या डिवाइड करेंगे वो हमारे लिए आसान हो जाएगा। ठीक है, सभी को हमने क्या कर लिया, रेशियो में यहाँ पर बना लिया, और सभी को जब काटेंगे जो जो कॉमन है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा seven ratio nine ratio twelve, ये आ गया। आगे बोला गया है यदि वर्ष के अंत में लाभ पच्चीस हजार चार सौ अस्सी है, यानी कि तीनों को मिलकर कितना लाभ हुआ है पच्चीस हजार चार सौ अस्सी, तो उनका जो रेशियो होगा वो भी सेम होगा, जितना उन्होंने निवेश किया है उसी के आधार पर तो रेशियो उनका डिवाइड होगा, है ना। तो जो पच्चीस हजार चार सौ अस्सी है वो इनके इक्वल है, इन सभी का सम करो, देखो बारह और नौ इक्कीस, इक्कीस और सात अट्ठाईस, यानी कि अगर इन सभी को अट्ठाईस का प्रॉफिट हुआ है तो उसमें से जो हिस्सा होगा वो क्या होगा, सात तो होगा पी का, नौ होगा क्यू का और बारह होगा किसका, आर का। तो हमारे पास यहाँ पर प्रॉफिट कितना बना है अट्ठाईस, लेकिन एक्चुअल में जो प्रॉफिट है वो कितना है, लाभ कितना है पच्चीस हजार चार सौ अस्सी। तो इसके इक्वल रख दो पच्चीस हजार चार सौ अस्सी, एक की वैल्यू किसके बराबर आएगी पच्चीस हजार चार सौ अस्सी, ठीक है, डिवाइड बाई अट्ठाईस। निकालना क्या है, पी तथा क्यू के हिस्सों के मध्य अंतर। अब देखो पी का कितना है सात और क्यू का कितना है नौ, इन दोनों में डिफरेंस कितना है दो, वही तो निकालना है, अंतर निकालना है। तो अंतर दो है तो दो से मल्टीप्लाई कर दो, दो से काट दो, देखो कितने पे जाएगा चौदह पे। अब चौदह से काटो, चौदह एकम चौदह, कितना बचा ग्यारह, अब देखो कितने बजाएगा, चौदह अट्ठी एक सौ बारह, ठीक है, कितना बचा दो, यहाँ पर बच गया आठ, चौदह दूनी अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस कट गया, एक जीरो ये आ गया। तो इसको जब काटेंगे तो कितना आ गया हमारे पास अठारह सौ बीस, ठीक है, यानी कि आंसर कौन सा आ गया, ऑप्शन थ्री। उन P तथा Q के मध्य जो अंतर होगा वो कितना होगा, अठारह सौ बीस रुपये का। ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को कैसे करेंगे, जब भी यहाँ पर रेशियो ये अलग अलग दिया होगा तो सबसे पहले क्या कर लेंगे, इनको रेशियो में हम बना लेंगे। जो भी कटता है उसको काट दो, बिल्कुल आसान हो जाएगा। देखो सेवन नाइन और ट्वेल्व आ गया, अलग अलग आया, आ गया। जो टोटल दे रखा है वो टोटल होगा इन तीनों के प्लस के बराबर, ठीक है। वहां से हम एक की वैल्यू निकाल लेंगे और जहां से यहाँ से जो भी कुछ पूछेगा वो हम यहाँ पर पुट कर देंगे, वो आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, दिए गए डेटा का बहुलक क्या है। अब बहुलक के लिए मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से आप लोगों को समझाया था पिछली वीडियो में, पिछली पिछली वीडियो में कि बहुलक क्या होता है, ठीक है। बहुलक का मतलब है जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुआ है, जो नंबर सबसे ज़्यादा बार रिपीट हो, होता है वही हमारा क्या होता है, बहुलक। अब देखो यहाँ पर जो वन है वो वन कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः, वन आया है कितनी बार, छः बार। क्या कोई और नंबर वन से अधिक बार है? नहीं है। अगर जीरो को हम काउंट करते हैं तो एक दो तीन, जीरो सिर्फ तीन है, ठीक है। और कोई भी नंबर एक से ज्यादा बार नहीं है, तो हमारा जो बहुलक होगा वो क्या होगा, वन। यही हमारा आंसर है। ओके, अगला क्वेश्चन, यदि x ratio y equal है फाइव रेशियो फोर है, पांच रेशियो चार के, तो x divide by y ratio y divide by x क्या होगा, ठीक है। हमें क्या निकालना है, x divide by y ratio y divide by x क्या होगा, और हमें x ratio y दे रखा है कितना, पांच रेशियो चार दे रखा है। तो हम इन क्वेश्चंस को हम कैसे करते हैं, देखो x को मान लो पाँच और y को मान लो चार। x ratio y का मतलब क्या होता है, x divide by y, और इसको हम लिख सकते हैं पाँच बटे चार। तो x को हम क्या मान ले, पाँच, और y को हम क्या मान ले, चार। डायरेक्ट वैल्यू यहाँ पर पुट कर दो। देखो पाँच हमने क्या माना है x को, चार हमने माना है y को, और ये रेशियो में क्या है, y by x, y कितना है चार और x कितना है पाँच। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। देखो क्रॉस मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो पाँच इंटू पाँच कितना हो गया पच्चीस, रेशियो y कितना था हमारा, y था चार, चार इंटू चार सोलह, ये इनका क्या आ गया, रेशियो आ गया। यही हमारा आंसर है, यानी कि ऑप्शन सी क्या होगा, राइट आंसर, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखो, एक वर्ग तथा एक आयत का क्षेत्रफल बराबर है। आयत की लंबाई वर्ग की भुजा से पांच सेंटीमीटर अधिक है तथा उसकी चौड़ाई वर्ग की भुजा से चार सेंटीमीटर कम है। आयत का परिमाप क्या होगा? हमें परिमाप बताना है, ठीक है। एक तो है हमारे पास वर्ग, ये मैंने बना दिया वर्ग, मान लो ये है वर्ग, और एक है हमारे पास आयत, ये हमने मान ली आयत, ठीक है। इन दोनों का जो क्षेत्रफल है वो बराबर है, ठीक है। क्षेत्रफल क्या है? बराबर। जो वर्ग है उसका क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा इंटू भुजा। भुजा मैंने मान ली इसकी है ए, तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा? ए स्क्वायर हो गया। जो आयत है उसकी भुजा कितनी है? देखो आयत की लंबाई, ये जो लंबाई है वो कितनी है? वर्ग की भुजा से पांच सेंटीमीटर अधिक है। वर्ग की भुजा मैंने कितनी मानी? ए, तो ये कितनी होगी? ए प्लस पांच, क्योंकि पांच सेंटीमीटर अधिक है। और उसकी जो चौड़ाई है ना वो कितनी है? चार सेंटीमीटर कम है। किससे? वर्ग की भुजा से। तो वर्ग की भुजा कितनी है? ए, तो ये हम कर देंगे ए माइनस चार, ठीक है। यानी कि जो लंबाई है वो तो आ गई ए प्लस पाँच और चौड़ाई है वो आ गई ए माइनस चार, ठीक है। आयत का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है? लंबाई गुना चौड़ाई, यही होता है। तो देखो इन दोनों का क्षेत्रफल बराबर है। वर्ग का क्षेत्रफल कितना था? ए स्क्वायर, और जो आयत है उसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? बराबर हो जाएगा इसके ए माइनस चार इंटू ए प्लस पाँच। यहाँ से हम निकाल लेंगे ए की वैल्यू। देखो ए स्क्वायर किसके इक्वल होगा? मल्टीप्लाई कर दो, कितना होगा? ए स्क्वायर, यहाँ से ए की जब इसके साथ करेंगे तो फाइव ए माइनस का फोर ए माइनस का ट्वेंटी, ये हमारे पास आ जाएगा। सिंप्लीफाई करेंगे तो ए स्क्वायर से ए स्क्वायर क्या हो गया? कैंसिल। इस साइड क्या बचा? जीरो इक्वल है किसके? पाँच ए माइनस चार ए, ये आ गया ए माइनस का बीस। तो ए की वैल्यू यहाँ से कितनी आ गई? बीस आ गई। ए की वैल्यू कितनी आ गई? बीस। यानी कि वर्ग की जो भुजा थी वो कितनी है? बीस है। और आयत की जो लंबाई है वो कितनी आ गई? ए प्लस पाँच, बीस प्लस पाँच कितनी आ गई? पच्चीस। और यहाँ से चौड़ाई कितनी आ जाएगी? ए माइनस चार, यानी बीस माइनस चार कितनी आ गई? सोलह आ गई। हमें निकालना है आयत का परिमाप। आयत का परिमाप क्या होता है? Two into A plus B, यानी कि लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई प्लस चौड़ाई। लंबाई कितनी है? पच्चीस, और चौड़ाई कितनी है? सोलह। जोड़ो, छः और पाँच ग्यारह, दो तीन और एक चार, इकतालीस आ गई। और इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ गया? बयासी। यानी कि आयत का जो परिमाप है वो कितना आ गया? बयासी सेंटीमीटर आ गया। ठीक है, आगे चलो अगला क्वेश्चन। एक व्यक्ति तीन सौ पैंतालीस रुपए प्रति कैलकुलेटर की दर से कैलकुलेटर खरीदता है। यदि वह चालीस प्रतिशत की हानि पर कैलकुलेटर बेचता है तो अट्ठाईस कैलकुलेटर का विक्रय मूल्य क्या होगा? ठीक है, कोई आदमी है जो तीन सौ पैंतालीस रुपए में एक कैलकुलेटर खरीदता है, ठीक है, कितने में? 345 में। और वो क्या कर देता है, 40% की हानि पर कैलकुलेटर को बेच देता है, ठीक है। मान लो कोई वस्तु, मान लो हमने कैलकुलेटर खरीदा सौ रुपए में और 40% की हानि पर उसको बेच दिया, तो हम कितने में बेचेंगे? 60 में बेचेंगे, 60 में बेचेंगे ना। तो यहाँ पर सेम बोला गया है, जो 345 है ना वो उसमें तो खरीदा गया है और 40% की हानि की गई है, तो 345 का 40% जब हानि निकालेंगे तो कितना बचेगा, कितने में बेचेगा वो? साठ बटे सौ में, एक जीरो से एक जीरो, पाँच से काट दो, पाँच दूनी दस, पाँच छः तीस, पाँच निम पैंतालीस, दो से काटो, दो तिया छः, कितने पे आ जाएगा देखो, नौ तिया सत्ताईस, छः तिया अठारह और दो बीस, दो सौ सात में। उसने 345 में तो उस वस्तु को खरीदा, यानी कि कैलकुलेटर को खरीदा और 207 में उसको बेच दिया, तब उसको क्या हुआ, 40% की हानि हुई, ठीक है। पूछा गया है कि 28 कैलकुलेटर का विक्रय मूल्य क्या होगा। जब एक कैलकुलेटर को उसने 207 में बेचा है तो 28 को कितने में बेचेगा? देखो लास्ट की यूनिट डिजिट देख लो, सिर्फ सभी की अलग अलग है तो यूनिट डिजिट से ही हमें पता लग जाएगा कि आंसर क्या आएगा। देखो 7 की मल्टीप्लाई 8 से करेंगे तो सात आठ छप्पन, लास्ट में कितना आएगा, 6 आएगा। 6 सिर्फ एक में है, कौन से में, पहले वाले में। ये हमारा होगा आंसर, ठीक है। बाकी आप लोग 207 की मल्टीप्लाई 28 से करोगे तो ये वाला आएगा 5796, ठीक है। आगे चलो, अगला क्वेश्चन, यदि एक संख्या को 14 से विभाजित किया जाता है तो वह दूसरी संख्या के 10% के बराबर हो जाता है। पहली संख्या दूसरी संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है? ठीक है, यहाँ पर दो संख्याएं हैं, कौन कौन सी है हमें नहीं पता, ठीक है, लेकिन बोला गया है अगर पहली संख्या को 14 से विभाजित किया जाता है तो दूसरी संख्या के 10% के बराबर आ जाता है। तो हमने ये मान ली पहली संख्या और दूसरी संख्या, पहली संख्या है x और दूसरी संख्या है y, ठीक है। अब क्या बोला गया है, जब पहली संख्या को 14 से विभाजित किया जाता है, यानी कि x को अगर 14 से डिवाइड किया जाता है तो वो इक्वल हो जाती है किसके, जो दूसरी संख्या है ना उसके 10% के। तो y के 10% के बराबर कितना हो जाएगा, ये वाला हो जाएगा। इसको सोल्व कर लो, 0 से 0 कैंसिल, ठीक है। अब देखो x डिवाइड बाई y हम लिख सकते हैं x divide by y, cross multiply करेंगे तो, तो इधर कितना हो जाएगा चौदह बटे दस, ये आ गया, काट दो, दो सात चौदह, दो पंजे दस, सात बटे पाँच पर कट गया, ठीक है। तो यहाँ से x है हमारे पास सात, तो y है कितना पाँच, ठीक है। अगर x सात है तो y कितना है पाँच, ठीक है। ये डेफिनेट हमारे पास इनकी जो वैल्यू है वो नहीं है, ठीक है, बाकी हम मान रहे हैं अगर सात एक्स है तो y कितनी होगी, पाँच होगी, ठीक है। हमें परसेंटेज निकालना है, इसलिए हमें जो वैल्यू है, एग्जैक्ट वैल्यू है, वो निकालने की जरूरत नहीं है। बाकी अगर एग्जैक्ट वैल्यू पूछ भी ली जाती तो हम नहीं निकाल सकते थे, लेकिन यहाँ पर परसेंटेज निकालना है तो परसेंटेज हम आसानी से निकाल सकते हैं इसके रेशियो से। तो x अगर हम सात मानते हैं, y कितना आ गया? पाँच। पूछा क्या गया है? पहली संख्या दूसरी संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है? तो पहली संख्या देखो कितनी है, सात है, तो दूसरी संख्या कितनी है, पाँच है, कितनी अधिक है, दो, दो अधिक है, लेकिन परसेंटेज में निकालनी है तो परसेंटेज निकालेंगे कितना, जो अधिक है वो रखो, और किसके ऊपर है, पाँच के ऊपर, इसके ऊपर ही है ना, दूसरी संख्या के ऊपर, तो दूसरी संख्या हम यहाँ पर रख देंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, हंड्रेड से, काट दो, पाँच दूनी दस, बीस पे चला गया, और बीस दूनी चालीस, चालीस प्रतिशत इसका क्या आ गया आंसर। यानी कि जो पहली संख्या है वो दूसरी संख्या से कितने प्रतिशत अधिक है, चालीस प्रतिशत अधिक है। ये हमारा आंसर होगा। ओके, अगला क्वेश्चन, यदि मोहित अठारह सौ बहत्तर किलोमीटर की एक दूरी को 26 घंटे में तय कर सकता है तो मोहित की गति क्या है? ठीक है, टोटल डिस्टेंस हमारे पास दे रखी है अठारह सौ बहत्तर और जो टोटल समय है वो कितना है, 26 घंटे। तो हम कैसे निकालते हैं, गति कैसे निकालते हैं, डिस्टेंस अपॉन टाइम, यानी कि दूरी कितनी है अठारह सौ बहत्तर और समय है 26, डिवाइड कर दो, जब डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा 72, यानी कि सॉरी ये मीटर पर सेकंड में है, देखो ये मीटर पर सेकंड में है, हमारे पास किलोमीटर में आएगा। ठीक है, तो डायरेक्ट तो हम इसको काट नहीं सकते, इसको काटो, देखो दो से काटो, तेरह पे नौ, और ये कितने में चले जाएगा, देखो दो तीन छः, दो छः की बारह, तेरह से काटो, तेरह सात इक्यानवे, तेरह दूनी छब्बीस, हमारे पास आया है बहत्तर किलोमीटर पर आवर। कितना आया है, बहत्तर किलोमीटर पर आवर, ये आई है उसकी स्पीड, लेकिन हमें निकालना किसमें है, मीटर पर सेकंड में। देख लो यहाँ पर हमारा किसमें आया है, किलोमीटर पर आवर में आया है, और इसने आंसर दे रखे हैं किसमें, मीटर पर सेकंड में। तो ये गलती मत करना कि आप लोग डायरेक्ट यहाँ पर डिवाइड कर दो और जो आए उसको आंसर कर दो। यहाँ पर आप लोगों को ध्यान से देखना है, देखो मीटर पर सेकंड है, मीटर पर सेकंड हर जगह, और उसने यहाँ पर जो हमारे पास वैल्यू दे रखी है वो किसमें है, किलोमीटर और घंटे में। तो किलोमीटर पर आवर है उसको मीटर पर सेकंड में कैसे निकालते हैं, उसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं किससे, पाँच बटे अठारह से। ठीक है, अठारह चौक बहत्तर, ये आएगा आंसर बीस मीटर पर सेकंड। ठीक है, तो इसका आंसर क्या आएगा, इसका आंसर आएगा ऑप्शन थर्ड, ना कि ऑप्शन फोर। ये वाला गलत होगा, ध्यान रखना। ठीक है, ये यहाँ पर गलत होगा, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर गलत होगा। आंसर कितना आएगा, ऑप्शन थ्री, बीस मीटर पर सेकंड, मीटर पर सेकंड में हमें निकालना था। ठीक है, आगे चलो, अगला क्वेश्चन, नीचे दिया गया रेखा चित्र सात विभिन्न माह में कारों के उत्पादन को दर्शाता है। ठीक है, ये कार है, उनका उत्पादन है। पूछा क्या गया है, एम टू महीनों में, एम टू महीने में, ये वाला एम टू महीना, ठीक है, में कारों का उत्पादन एम वन महीने में कारों के उत्पादन से कितना प्रतिशत अधिक है। देखो एम टू में कितना हुआ है, एम टू में हुआ है बत्तीस का, और एम वन में कितना हुआ था, पच्चीस का। तो एम टू में अधिक हुआ है ना एम वन से, कितना अधिक हुआ है, पच्चीस और बत्तीस, इनका डिफरेंस आ गया सात, यानी कि एम वन से सात अधिक हुआ है किसमें, एम टू में। लेकिन परसेंटेज में निकालना है, अधिक में निकालना है, तो सात अधिक हुआ है किससे, एम वन महीने से। एम वन महीने में कितना था, पच्चीस, डिवाइड कर दो पच्चीस से और मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, हंड्रेड से, कितने हो जाएगा देखो पच्चीस चौक सौ, सात चौक अट्ठाईस, ये क्या गया अट्ठाईस परसेंट। एम टू महीने में कारों का उत्पादन एम वन महीने से अट्ठाईस प्रतिशत अधिक है, ये हम बोलेंगे। ओके, अगला क्वेश्चन, नीचे दिया गया रेखा चित्र सात विभिन्न माह में कारों के उत्पादन को दर्शाता है। पूछा क्या गया है, दिए गए सात महीनों के लिए औसत मासिक उत्पादन क्या होगा। सात महीनों के लिए औसत पूछा गया है, तो औसत के लिए हम क्या कर देंगे, सभी को पहले ऐड कर दो और डिवाइड कर दो सात से। देखो ऐड करो, पहले इकाई का अंक ऐड कर लो। देखो पहला है पच्चीस प्लस बत्तीस प्लस अठारह प्लस चौबीस प्लस छत्तीस, ठीक है, उसके बाद है प्लस उनतीस और प्लस अड़तीस। इन सभी को ऐड करो और डिवाइड कर दो किससे, सात से, क्योंकि टोटल कितने हैं सात। ऐड करके डिवाइड कर लोगे या आप लोग आराम से कर लोगे। आंसर कितना आ जाएगा, अट्ठाईस पॉइंट आठ। ठीक है, आगे चलो, अगला क्वेश्चन, यदि एक वस्तु का विक्रय मूल्य 638 है तथा लाभ 45% है तो लाभ कितना होगा। ठीक है, वस्तु का विक्रय मूल्य कितना है 638, यानी कि उसने 638 में उस वस्तु को बेच दिया और उस पर लाभ कमाया है कितना, 45। मान लो कोई वस्तु थी, उसने सौ रुपए में खरीदी थी और उसके ऊपर उसने 45% का लाभ कमाया, तो वो कितने में बेचेगा उसको, 145 में बेचेगा। कहने का मतलब है जो 145 है ना, उसकी वैल्यू दे रखी है यहाँ पर छह सौ अड़तीस, छह सौ अड़तीस, तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, छह सौ अड़तीस बटे एक सौ पैंतालीस। हमें निकालना कितना है, हमें लाभ निकालना है। लाभ कितना हुआ था, 45%, तो 45 का होगा यहाँ पर लाभ। काट दो, नौ से पाँच से काट दो, ये नौ पे चला गया, पाँच दूनी दस, पाँच दूनी पैंतालीस, उनतीस से काटो, उनतीस दूनी अट्ठावन, अट्ठावन पे गया, तेरह से जब आठ जाएगा पाँच, उनतीस दूनी अट्ठावन, बाईस पे पूरा पूरा कट गया। बाईस को जब नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, देखो नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस, एक सौ अट्ठानवे। ठीक है, तो उसको लाभ कितना हुआ है टोटल, एक सौ अट्ठानवे रुपए का लाभ हुआ है। आसान क्वेश्चन है, कर लोगे आराम से। अगला क्वेश्चन देखो, दो ठोस गोले के आयतन का योग 1144 बटे तीन सेंटीमीटर क्यूब है। यदि उनकी त्रिज्या का योग सात सेंटीमीटर है तो उनकी त्रिज्या का अंतर क्या होगा? ठीक है, ये हम रखते हैं आप लोगों के लिए होमवर्क के लिए, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको खुद से अच्छे से ट्राई करना है और इसका आंसर आप लोगों को कमेंट करके बताना है। ठीक है, अगली वीडियो में इसका सॉल्यूशन मैं आप लोगों को बताऊंगा बिल्कुल ट्रिक के साथ। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं और अपना जो स्कोर कार्ड है वो ज़रूर आप लोग कमेंट करके बताना है। ठीक है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.